हेलो बच्चों, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Crossing over के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग समझेंगे कि Crossing over क्या चीज़ होती है, Crossing over का मैकेनिज्म क्या होता है। इससे पहले जब हम लोग पढ़ रहे थे क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ लिंकेज, तो उस टाइम पर बच्चों हम लोगों ने ये चीज़ पढ़ी थी कि लिंकेज की वजह से जो पेरेंटल कॉम्बिनेशन होता है वो ही ट्रांसफ़र होता है जनरेशन आफ्टर जनरेशन। पर कई बार लिंकेज के कमज़ोर होने की वजह से, यानी लिंकेज अगर हमारा थोड़ा सा कमज़ोर हो जाता है तो फिर क्या होता है, हमारे रिकॉम्बिनेंट्स बन जाते हैं। और रिकॉम्बिनेंट्स बनने का रीज़न क्या होता है, Crossing over. तो वहां पर हम समझ नहीं पाए थे कि Crossing over क्या चीज़ होती है, पर आज हम समझेंगे डिटेल में कि Crossing over क्या चीज़ होती है। तो बेसिकली अगर हम Crossing over का आइडिया देखना चाहें बच्चों, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं वो सेल डिवीजन के टाइम अपनी सेगमेंट्स को एक्सचेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो जो हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी सेगमेंट्स को एक्सचेंज कर लेते हैं, तो उससे क्या होता है, हमारे नए कॉम्बिनेशंस बन जाते हैं। तो इस प्रोसेस को जहाँ पर सेगमेंट एक्सचेंज होती है इसको हम Crossing over बोलते हैं, और ये जो हमारे नए कॉम्बिनेशंस बन के आते हैं इनको हम रिकॉम्बिनेंट्स बोलते हैं। तो बेसिकली हम इसका आइडिया समझते हैं। हमें ये चीज़ पता है कि हमारे बॉडी में हर एक क्रोमोसोम की एक कॉपी होती है, यानी हमारे यहाँ क्रोमोसोम जो है वो पेयर में पाए जाते हैं। तो मान लीजिए कि ये हमारा एक क्रोमोसोम है, तो इसी की तरह इसकी एक एग्जैक्ट कॉपी भी होगी, ठीक है। इसी की तरह इसकी एक एग्जैक्ट कॉपी भी होगी, बिल्कुल सेम होगी, ठीक है। और यहाँ पर जीन लोकस भी सेम होंगे। जीन लोकस की पोजीशन, जीन लोकस का आ, हम क्या बोल रहे थे कि जीन लोकस के जो नंबर हैं वो भी होंगे बिल्कुल सेम, जीन लोकस की पोजीशन भी बिल्कुल सेम होगी। तो ये हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है। अब ये जो हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम है, सेल डिवीजन के टाइम, जैसे कि मियोसिस के टाइम क्या होगा, इनमें रिकॉम्बिनेशन हो जाएगा, यानी Crossing over हो जाएगा। तो बेसिकली ये अपनी सेगमेंट्स एक्सचेंज कर लेंगे और सेगमेंट एक्सचेंज करके ये नया एक कॉम्बिनेशन बना देंगे जिसको रिकॉम्बिनेंट बोलेंगे, ठीक है। ये चीज़ आप लोग समझ गए। अब हम देखेंगे कि Crossing over का मैकेनिज्म क्या है। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सबसे पहले Crossing over शब्द किसने इस्तेमाल किया था। तो हमारे एक साइंटिस्ट थे मॉर्गन। मॉर्गन को आप जानते ही हैं, मॉर्गन बहुत ज़्यादा फेमस साइंटिस्ट है हमारे Genetics में। तो मॉर्गन ने ये चीज़ ऑब्जर्व की थी सबसे पहले Crossing over. उन्होंने बोला था कि भाई Crossing over जैसी भी कोई चीज़ होती है, उन्होंने रीशफलिंग ऑफ जीन्स बोला था। इसको क्या बोला था, रीशफलिंग ऑफ जीन्स, जीन्स की रीशफलिंग, ठीक है, इसको बोला था उन्होंने। और उन्होंने Crossing over शब्द भी डिस्कवर किया था। मतलब हम बोल सकते हैं कि Crossing over शब्द उन्होंने ही सबसे पहले इन्वेंट किया था, उन्होंने ही शब्द का इस्तेमाल किया था। तो मॉर्गन जी ने सबसे पहले इस्तेमाल किया था इस शब्द को, Crossing over को।
ठीक है, फिर मॉर्गन जी ने ये तो चीज बता दी कि रीशफलिंग होती है, ठीक है, यानी जो जीन्स हैं वो एक्सचेंज हो जाते हैं क्रोमोसोम्स के बीच में। पर मॉर्गन के सामने और, और साइंटिस्ट के सामने ये चैलेंज था कि वो इसका मैकेनिज्म पता करे कि किस मैकेनिज्म से हमारा Crossing over होता है, क्या प्रोसेस होती है इसकी। तो वैसे तो बहुत सारे मैकेनिज्म बताए गए साइंटिस्ट के द्वारा, पर जो सबसे बोल सकते हैं मोस्ट एक्सेप्टेबल लगता है और जो मोस्ट एक्सेप्टेबल है मैकेनिज्म, वो मॉर्गन का ही मैकेनिज्म है, जो मॉर्गन ने मैकेनिज्म दिया था, जिसमें मॉर्गन जी ने बोला था कि चाइजमेटा की वजह से हमारा Crossing over होता है। बेसिकली जो हमारा चाइजमेटा वाली थ्योरी है इसमें है क्या, हम ये देखते हैं सबसे पहले। तो बेसिकली मॉर्गन जी का ये कहना था, या हम कह सकते हैं जो चाइजमा वाली थ्योरी है इसका कहना ये था कि हमें ये चीज़ पता है कि जब मियोसिस होती है, जब मियोसिस होती है तो उससे पहले हमारा एक इंटरफेज होता है, या फिर किसी भी सेल डिवीजन से पहले, चाहे मियोसिस हो चाहे माइटोसिस हो, उससे पहले एक इंटरफेज होता है जहां पर सेल अपने कंटेंट को डबल करता है, सेल अपने कंटेंट को बढ़ाता है, क्योंकि फिर उसको डिवाइड होना होता है, ठीक है। तो इसी दौरान इंटरफेज के दौरान, एस फेज के दौरान रेप्लिकेशन होता है, ठीक है। तो इंटरफेज में एस फेज के दौरान हमारा डीएनए रेप्लिकेशन होता है, है ना। तो जब ये डीएनए रेप्लिकेशन होता है तो इस दौरान हमारा डीएनए जो है डबल हो जाता है, हमारा डीएनए जो है डबल हो जाता है, इसका रेप्लिकेशन हो जाता है। फिर इंटरफेज जाने के बाद, यानी इंटरफेज कंप्लीट होने के बाद हमारा मियोसिस फर्स्ट चलता है, क्योंकि हमें पता है कि जो मियोसिस होता है उसमें दो, दो डिविजन्स होते हैं, meiosis first and meiosis second. तो जो हमारा मियोसिस फर्स्ट होता है उसमें डिफरेंट स्टेजेस होती हैं, हमें ये चीज़ पता है, ठीक है। तो मियोसिस फर्स्ट में हमारा जो जाइगोटीन स्टेज होती है, ठीक है, प्रोफेज में भी जो हमारी जाइगोटीन होती है ना, तो हमें पता है कि मियोसिस में कौन-कौन सी स्टेजेस होंगी, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, ये होंगे। और प्रोफेज में भी फर्दर और भी स्टेजेस होती है प्रोफेज के अंदर भी। तो प्रोफेज में जो जाइगोटीन स्टेज होती है उसकी हम लोग बात करते हैं। तो मियोसिस फर्स्ट की प्रोफेज फर्स्ट में जो हमारा जाइगोटीन स्टेज है, बच्चों ये आपको ध्यान रखना है, ये कब की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, कब की बात कर रहे हैं हम लोग, मियोसिस फर्स्ट की प्रोफेज फर्स्ट की जो जाइगोटीन स्टेज है उसकी बात कर रहे हैं। तो जाइगोटीन स्टेज में क्या होता है, जो हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं वो एक साथ आ जाते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम पास पास आ जाते हैं और वो साइनेप्सिस कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, साइनेप्सिस कर लेते हैं, यानी वो पेयरिंग कर लेते हैं, ठीक है। ये चीज समझ गए आप लोग। तो क्या होता है, हमारे जाइगोटीन स्टेज में जो हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं वो पेयरिंग कर लेते हैं, वो साइनेप्सिस कर लेते हैं, ठीक है। अब हम समझते हैं कि साइनेप्सिस कैसे कर लेते हैं कि हमारे पास दो क्रोमोसोम्स हैं, तो एक को मैं बना रही हूँ ब्लैक से और दूसरे को मैं रेड से बना रही हूँ, ये दोनों ही हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है, तो ये देखिए, ये हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, ये हमारे पास पास आना शुरू हो गए जाइगोटीन स्टेज में। फिर नेक्स्ट क्या होगा कि ये पेयरिंग कर लेंगे, ठीक है, और ये कुछ इस तरीके से सेगमेंट्स ऐसे हो जाएंगी इसकी, ठीक है, इस तरीके से ही हमारी पेयरिंग कर लेंगे होमोलोगस क्रोमोसोम्स, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं साइनेप्सिस। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? साइनेप्सिस। इसको हम लोग बोलते हैं साइनेप्सिस बच्चों। तो याद रखना आप, जाइगोटीन स्टेज में साइनेप्सिस हो जाती है, पेयरिंग हो जाती है होमोलोगस क्रोमोसोम की, साइनेप्सिस हो जाती है मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट के जाइगोटीन स्टेज में। और साइनेप्सिस होने के बाद बन जाता है साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स। क्या बन जाता है? साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स। फिर हमारा साइनेप्सिस होने के बाद साइनोप्टोनिमल, अ, साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स बन जाता है। और ये कॉम्प्लेक्स बनने के बाद, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स बन जाता है बेसिकली, ठीक है, साइनेप्सिस होने के बाद हमारा ये कॉम्प्लेक्स बन जाता है साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स। उसके बाद क्या होता है, इस प्रोसेस के होने के बाद जो पिकाइटिन स्टेज होती है, जो हमारी प्रोफेज फर्स्ट की पिकाइटीन स्टेज होती है बच्चों, फिर वहां पर रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स बनने स्टार्ट हो जाते हैं। जो हमारी पेकाइटीन स्टेज होती है वहां पर होमोलोगस क्रोमोसोम्स में रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स बनना शुरू हो जाते हैं जगह जगह, ठीक है। तो जैसे कि ये हमारे होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, तो यहां पर क्या होगा, जगह जगह रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। ऐसे करके रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं। यहाँ पर भी इस तरीके से रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। ये चीज आप लोग समझ गए। ये चीज हो रही है हमारी पेकाइटिन स्टेज में। पेकाइटिन स्टेज में क्या हो रहा है, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स बन रहे हैं, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो हमारा, अ, होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम्स फिर क्या होगा, जगह जगह से ब्रेक होना शुरू हो जाएंगे, इनके जो, अ, क्रोमेटिड्स हैं वो ब्रेक होना शुरू हो जाएंगे। अच्छा, इससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज है कि एक ये जो हमारा क्रोमोसोम है, इसको देखिए, ये जो हमारा क्रोमोसोम है इसके पास दो क्रोमेटिड्स है। हमारा ये पूरा एक क्रोमोसोम है, इसके पास दो क्रोमेटिड्स है। इन क्रोमेटिड्स को हम लोग सिस्टर क्रोमेटिड्स बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? Sister chromatids. तो ये दोनों जो है इनको हम सिस्टर क्रोमेटिड्स बोलते हैं। और इसी तरीके से बच्चों ये जो दो हैं ये भी हमारे सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं।
तो ये दोनों हमारे क्या है, सिस्टर क्रोमेटिड्स, ठीक है। पर अगर हम होमोलोगस क्रोमोसोम में देखें, एक इसकी क्रोमेटिड देखें और एक इसकी क्रोमेटिड देखें, तो ये क्या है, ये हमारी नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स है। तो ये जो हमारे दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं, इनकी जो क्रोमेटिड्स होती है उन दोनों को हम लोग नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स कहते हैं, और एक ही क्रोमोसोम की जो दो क्रोमेटिड्स होते हैं उनको हम सिस्टर क्रोमेटिड्स बोलते हैं। तो बेसिकली जो हमारा Crossing over होता है यानी एक्सचेंज ऑफ सेगमेंट होता है वो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में होता है। ऐसा नहीं होगा कि ये दोनों अपने आपस में चेंज कर लेंगे या मतलब अपने जीन्स को शफल कर लेंगे, रीशफल कर लेंगे या फिर अपने सेगमेंट्स को एक्सचेंज कर लेंगे, ऐसा नहीं होगा। सेगमेंट्स एक्सचेंज होंगी नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में, यानी इसके इसके बीच में या इसके इसके बीच में, यानी दोनों अलग अलग क्रोमोसोम है उनके बीच में हमारी जो है सेगमेंट वो एक्सचेंज होगी। तो एक सेगमेंट एक्सचेंज होती है नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में, तो ये आपको बात ध्यान रखनी है, ठीक है। उसके बाद अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से होता है। यहाँ तक आप लोग समझ गए कि रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स बन जाते हैं और जो हमारी, अ, क्रोमेटिड्स हैं वो जगह जगह से ब्रेक होना शुरू हो जाती हैं, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है हमारा, उसके बाद फिर हमारा होता है एक्सचेंज ऑफ सेगमेंट्स। तो जैसे कि ये हमारा एक क्रोमोसोम है, ये हमारा दूसरा क्रोमोसोम है, ठीक है। ये इस तरीके से साइनेप्सिस के दौरान ये इसकी स्टेज थी, ठीक है। साइनेप्सिस के दौरान इनकी ये स्टेज थी। फिर क्या होगा, इनकी सेगमेंट्स एक्सचेंज हो जाएँगी, तो किस तरीके से हो जाएगा ये आप देखिए। ठीक है। और ये जो दूसरे वाला क्रोमोसोम है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ब्लैक वाले को ये रेड वाली सेगमेंट मिल गई एक, और रेड वाले क्रोमोसोम को हमारी ब्लैक वाली सेगमेंट मिल गई। तो बेसिकली पहले इन्होंने साइनेप्सिस किया और फिर इन्होंने अपनी सेगमेंट एक्सचेंज कर ली, ठीक है। तो इस प्रोसेस को जहाँ पर ये एक इस पूरी प्रोसेस को जहाँ पर ये सेगमेंट एक्सचेंज कर लेते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Crossing over, ठीक है। तो Crossing over का मैकेनिज्म ये होता है, लास्ट में ये क्या करते हैं, अपनी सेगमेंट एक्सचेंज कर लेते हैं। अब इन्होंने सेगमेंट एक्सचेंज कर ली तो जो दो जी-, अ, जो यहाँ पे जीन्स होंगे, जो रेड वाले जीन्स होंगे, जो रेड क्रोमोसोम में इस पार्ट में जीन होंगे वो ब्लैक को मिल जाएँगे, और जो ब्लैक में जीन होंगे वो रेड को मिल जाएँगे। तो इस तरीके से इसको रीशफलिंग ऑफ जीन्स भी तो कह सकते हैं ना। तो इस तरीके से ये हमारा हो जाता है Crossing over. तो इस तरीके से होता है बच्चों, ठीक है। अब हम इसको अगर और अच्छी तरीके से देखना चाहें तो हम एक काम करते हैं, क्रोमोसोम को as a linear chromosome draw कर लेते हैं कि हमारे पास एक ये नॉर्मल क्रोमोसोम है और एक हमारे पास ये नॉर्मल क्रोमोसोम है, ठीक है। ये क्या है, होमोलोगस क्रोमोसोम्स है। इस पर कौन-कौन से जीन्स हैं, मान लेते हैं इसके पास ए बी सी और डी है, इसके पास भी ऐसे ही ए बी सी डी है। ये जो इसका होमोलोगस क्रोमोसोम है इसके पास A B C and D यानी स्मॉल वाले हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा, ये पास आना शुरू होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से होगा बच्चों। ओ सॉरी, मैंने ये बना दिया है ब्लू, ब्लैक से इसको ब्लू से बनाना है क्योंकि इस क्रोमोसोम का हिस्सा है, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से होगा। तो ये हो गया हमारा साइनेप्सिस, और अब इसके बाद क्या होगा, हमारा Crossing over हो गया, यानी कि सेगमेंट्स एक्सचेंज हो जाएगी। तो इसको हम नीचे बनाते हैं, इसको हम बनाएँगे तो ये कैसे हो जाएगा हमारा। तो बच्चों यहाँ पर देख, देख पा रहे हैं आप कि ये हमारा Crossing over हो गया है और सेगमेंट्स एक्सचेंज हो गई हैं। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इन दोनों के बीच में हुई, हुई है सेगमेंट एक्सचेंज, है ना। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ब्लू वाला पार्ट यहाँ पर इसको मिल गया और इसका ये जो बाकी का पार्ट था ब्लैक वाला ये इसको मिल गया। तो यहाँ पर जीन्स भी रीशफल हो गई ना। हमारे पास इस वाले क्रोमोसोम को, ये जो इस वाला क्रोमेटिड है, इसको कैपिटल ए कैपिटल बी के साथ स्मॉल सी स्मॉल डी मिल गया और इसको स्मॉल ए स्मॉल बी के साथ कैपिटल सी कैपिटल डी मिल गया। तो इस तरीके से ये हमारे क्या हो गए, रीशफल हो गए जीन्स Crossing over की वजह से, सेगमेंट एक्सचेंज की वजह से। तो बच्चों यहाँ पर फिर आप देख पा रहे हो कि ये जो हमारा है ये ओरिजिनल है हमारा और ये भी हमारा ओरिजिनल है। तो ये जो हमारे ओरिजिनल क्रोमेटिड्स होते हैं इनको हम पेरेंटल कॉम्बिनेशन बोलते हैं या पेरेंटल टाइप बोलते हैं। ये हमारे पेरेंटल टाइप है, ठीक है, ये हमारा पेरेंटल टाइप है।
यानी ये पेरेंट है हमारा जो भी है ये, ठीक है, पेरेंटल टाइप है। और ये जो दोनों है ये हमारे क्या है, रिकॉम्बिनेंट्स। ये हमारे क्या है बच्चों, रिकॉम्बिनेंट्स। तो ये हमारे पेरेंटल हैं बच्चों और ये हमारे क्या है, रिकॉम्बिनेंट्स हैं, ठीक है। तो पेरेंटल यानी जो ओरिजिनल कॉम्बिनेशन होता है और रिकॉम्बिनेंट्स यानी कि जो नए बनते हैं। तो बेसिकली इस तरीके से होता है। और ये तो मैंने आपको क्या दिखाया है कि दो क्रोमेटिड्स के बीच में एक्सचेंज हो रहा है। हो सकता है कि सारी क्रोमेटिड्स इन्वॉल्व हो या हो सकता है तीन क्रोमेटिड्स इन्वॉल्व हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। और उस बेसिस पर Crossing over हमारे single crossing over, double crossing over, multiple crossing over हो सकता है, ठीक है। तो वो हम तब समझेंगे जब हम Crossing over का टाइप समझेंगे। ज्यादातर केसेस में बच्चों ये देखा गया है कि पेरेंटल टाइप ज्यादा परसेंट में पाया जाता है और रिकॉम्बिनेंट्स कम परसेंटेज में पाया जाता है। वैसे तो बहुत सारे केसेस ऐसे भी होते हैं जहां पर रिकॉम्बिनेंट और जो पेरेंटल टाइप है वो फिफ्टी फिफ्टी पाया जाता है, तो वो डिफरेंट डिफरेंट केसेस हैं। पर जब मॉर्गन ने सबसे पहली बार Crossing over देखा था या उन्होंने ऑब्जर्व किया था कि रिकॉम्बिनेंट्स भी होते हैं, तो उन्होंने ड्रोसोफिला में इसको ऑब्जर्व किया था, जहां पर कि व्हाइट आई और स्मॉल विंग वाले जो हमारे ड्रोसोफिला थे उनको क्रॉस कराया गया था रेड आई और नॉर्मल विंग वाले ड्रोसोफिला से। तो जब क्रॉस कराया गया था तो हमें ये बात मिली, पता चली थी, यानी मॉर्गन को ये बात पता चली थी कि 62% के लगभग पेरेंटल टाइप था और बाकी हमारे रिकॉम्बिनेंट्स थे, ठीक है। तो इस बेसिस पर मैंने आपको कहा कि पेरेंटल टाइप ज्यादा परसेंट में और रिकॉम्बिनेंट कम परसेंट में, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा एक आइडिया हो जाता है Crossing over का। तो आज तो हमने पढ़ लिया Crossing over के मैकेनिज्म के बारे में। अब फर्दर लेक्चर्स में हम लोग पढ़ेंगे Crossing over के टाइप्स के बारे में, जैसे कि single crossing over, double crossing over, triple, triple या हम इसको बोल सकते हैं मल्टीपल Crossing over, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।